नमस्कार दोस्तों, Shubham Technical में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं पीएफ अकाउंट में मोबाइल नंबर कैसे चेंज कराते हैं। साथ ही साथ मैं आपको बताने वाला हूं पीएफ अकाउंट में आप अपना पासवर्ड भी चेंज कैसे करा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, दो से चार मिनटों में ही आप ऑनलाइन जाकर कंप्यूटर या मोबाइल के जरिए ही अपना मोबाइल नंबर और पासवर्ड पीएफ अकाउंट में चेंज करा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको मोबाइल स्क्रीन पर ले जाकर दिखाने वाला हूं किस प्रकार से आप ऑनलाइन ही अपना पासवर्ड और मोबाइल नंबर पीएफ अकाउंट में चेंज करा सकते हैं।
सबसे पहले लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस पाने के लिए अभी हमारे चैनल Shubham Technical को सब्सक्राइब कीजिए और साइड में जो बेल आइकन आ रहा है उस पर क्लिक कीजिए।
दोस्तों, पचास रुपये paytm cash अर्न करने के लिए अभी अपने फ़ोन में 4fun app इंस्टॉल करें, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। दोस्तों, पीएफ अकाउंट में अपना मोबाइल नंबर या पासवर्ड चेंज करने के लिए सबसे पहले आपने अपने मोबाइल या कंप्यूटर में सर्च करना है ईपीएफओ मेंबर और उस पर साइट पर लॉगिन कर जाना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इसमें दिखेगा फॉरगेट पासवर्ड, जो नीचे यहाँ पे दिख रहा है, फॉरगेट पासवर्ड पर आपने क्लिक करना है। देन उसके बाद आपका नया टैब ओपन हो जाएगा, उसमें आपसे पूछेगा यूएन नंबर और कैप्चा कोड। जो आपकी यूएन नंबर है वो आपने यहाँ पे एंटर करने हैं। दोस्तों अभी तक आपने अभी यूएन नंबर एक्टिवेट नहीं कराया है तो आई टैब ऊपर दिखा रहा है, वहाँ से आप सीख सकते हैं कैसे अपना यूएन नंबर एक्टिवेट करते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप अपना यूएन नंबर डालकर यस करेंगे, उसके बाद में आपके यहाँ पे दिखाएगा इंटर्ड मोबाइल नंबर। दोस्तों यहाँ से आप चेक कर लें कि ये मोबाइल नंबर आपका है या नहीं है। अगर आपका मोबाइल नंबर नहीं है तो यहाँ पर आप नो पर क्लिक करें। अगर आपका ये मोबाइल नंबर आपके पास है तो यस पर करें, अगर नहीं है तो नो पर क्लिक करें। जैसे आप नो पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक नया विंडो खुल जाएगा। दोस्तों इसमें आपसे पूछेगा आपकी डिटेल। जी हाँ दोस्तों, जिसमें आपका नाम यहाँ पे पूछा जाएगा, आपकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे पूछी जाएगी, उसके बाद आपका जेंडर यहाँ पे पूछा जाएगा। अगर आप मेल हैं तो मेल, फीमेल है तो फीमेल। तो ये सारी फिल करके आपने यहाँ पे वेरीफाई पे नीचे दिखा रहा है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया विंडो और ओपन हो जाता है। इसमें आपसे आधार नंबर और पैन नंबर की डिटेल आपसे मांगेगा। कोई भी एक डिटेल यहाँ पे आपने सबमिट करनी है। तो चलिए यहाँ पे मैं आधार नंबर पर क्लिक करके और इसमें आधार नंबर एंटर कर लेता हूँ। जैसे दोस्तों आप आधार नंबर एंटर करके ओके पर क्लिक करेंगे तो ये डिटेल वेरीफाइड हो, हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों ये आपसे पूछेगा आपका न्यू मोबाइल नंबर, जो आपके पास अभी चालू मोबाइल नंबर है वो आपने यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद में उस मोबाइल नंबर पर आपके पास चार अंकों की ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपने यहाँ पे लिखनी है और लिखकर आप वेरीफाई पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपने गेट ओटीपी पर क्लिक करना है मोबाइल नंबर डाल के। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका ओटीपी वैलिडेट सक्सेसफुली हो जाएगा। उसके बाद में आपने यहाँ पे नया पासवर्ड आपका सेट करना है। अगर आप पासवर्ड भी भूल रहे हैं तब आप यहाँ से पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ से न्यू पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड में आपने सेम पासवर्ड दोनों में रखने हैं। उसके बाद में आपने सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों यहाँ पे सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपका पासवर्ड भी चेंज हो जाएगा और आपका मोबाइल नंबर भी आपके पीएफ अकाउंट में चेंज हो जाता है। तो चलिए मैं सबमिट पर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे password has been change, please login पर यहाँ पे दिखा रहा है। तो इस प्रकार से आप अपना मोबाइल नंबर पीएफ में चेंज कर सकते हैं। दोस्तों ये जानकारी हमारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल Shubham Technical को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.